तो पवनेंद्र भैया assistant professor in mechanical engineering है at Moradabad institute of technology, Moradabad, Uttar Pradesh में। भैया ने उनका फर्स्ट यूएच वर्कशॉप जून 2017 में किया था और तब से फिर भैया यूएचवी कंटेंट के साथ में जुड़े हुए हैं और अपनी भागीदारी को निभा रहे हैं। जैसे भैया स्कूल एजुकेशन में भी बहुत सारा काम कर रहे हैं, उसी तरह से कंटेंट को एक्सप्लोर करते हुए कंटेंट भी पार्टिसिपेंट के साथ में बहुत सारे वर्कशॉप में शेयर करते हैं। तो भैया आपका स्वागत है, ओवर टू you.
जी धन्यवाद भैया। आ, नमस्ते सभी को। नमस्ते भैया। तो आपने मेरा परिचय तो दे ही दिया है, मैं इसमें थोड़ा सा अगर ऐड करना चाहूँ तो ये कि हमारा जो कॉलेज है वो एकेटीयू से संबद्ध है और मैं यहाँ असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। इस कॉलेज में रहते हुए मैंने आ, अपने टीचिंग के साथ साथ हॉस्टल में होने वाली गतिविधियाँ और यहाँ का जो वेल एजुकेशन है उसमें जो गतिविधियाँ होनी उसकी जिम्मेदारी को और स्वीकारा है साथ साथ में। तो इस तरह से मैं अपने संक्षिप्त परिचय के रूप में देख पाता हूँ। जैसा आपने बताया कि आ, मेरा पहला वर्कशॉप 2017 में हुआ था, तब से मैं एक्सप्लोर करने की कोशिश में लगा हुआ हूँ और आ, कई चीज़ों पे काफ़ी स्पष्टता हुई है और अभी जर्नी तो लंबी ही दिख रही है। तो मैं अभ्यास एक और दो में मेरी क्या समझ बनी, कितने स्टेप्स मुझे दिखाई दिए, उसके बारे में पहले बात करना चाहूँगा। तो अगर स्टेप वन देखें अभ्यास एक के, तो वहाँ पे विचारों को ज़्यादा देख पाते हैं। भाव के बारे में अभी विचार के आधार पे निष्कर्ष निकालते हैं और इस बार के सेशन में इतना ध्यान गया है कि ये भाव है क्या है, तो कई बार तो डायरेक्टली भाव दिख पाता है और कई बार वो विचार के आधार पे उसको इंटरप्रेट करके कि ये भाव होगा। तो ये पहला पे भी काम शुरू हुआ और इसमें जो अभी लग रहा है जैसा मैं चाहता हूँ वैसा अभी नहीं हो पा रहा, तो इस पे और काम करना है। तो ये भाव के बारे में सजगता जो है वो आती और जाती रहती है, तो इस पे अभी और काम करना है, सजगता के समय को बढ़ाना है। तो दूसरा और तीसरा स्टेप भी इसके साथ होता ही है। जैसे ही भाव दिखता है तो भाव से साथ, उस भाव के साथ मैं किस स्थिति में हूँ इसको भी देख पाते हैं कि आराम में है या परेशान है। और जैसे ही ये दिखता है कि मैं परेशान हूँ, आराम में नहीं हूँ, तो ये भाव मेरे लिए नहीं है और ये सभी के लिए ठीक नहीं होगा, तो ऐसा एक निर्णय भी ले पाते हैं।
और स्टेप चार को देखें तो अभी इसमें निर्णय के बारे में मैं ही भाव को निर्णय पूर्वक लेता हूँ। इस बारे में बहुत तो इस स्पष्टता नहीं दिखती है, लेकिन इंटरप्रिटेशन तो यही होता है कि हाँ भाव का निर्णय मैं ही लेता हूँ। तो ये भाव जो सम, आ रहे हैं किस आधार पे आ रहे हैं, इसको अगर देखें पाँच और छः को, स्टेप फाइव सिक्स को, तो ये मैंने दूसरे अभ्यास से यहाँ तक पहुँच पाया और पाँच छः पहले तो नहीं देख पा रहा था सही से, लेकिन अनुमान था। लेकिन जब अभ्यास दो किया तो अभ्यास दो में के साथ साथ में ये पाँच और छः स्टेप भी उसमें क्लियर हुए और उसमें मैं ये देख पाया कि हमारा जो स्टेप फोर है वो निर्णय भी मैं ही ले रहा हूँ। और सेवन ए पे तो अभी हमें और सेवन बी पे ये तो काम करना ही है, लंबे समय का काम है, तो इस पे काम जारी है कि मैं अपने में जो भाव हैं उनको संबंध व्यवस्था से अस्तित्व के अर्थ में कर पाऊँ, अपनी नेचुरल एक्सेप्टेंस में जी पाऊँ, इसके लिए प्रयासरत हैं। अब मैं अभ्यास दो के कुछ स्टेप्स जो मेरे को समझ में आए उनके बारे में मैं बात रखता हूँ। तो अभ्यास दो में मैं हूँ और शरीर है, दो वास्तविकताएँ हैं, अलग अलग हैं, इतना तो दिखता है। और ये इसको देखने के लिए थोड़ा समय तो लगा, बट कई बार इंटरप्रिटेशन होने पे मैंने इंटरप्रेट किया, क्योंकि मैकेनिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें पढ़ी हुई हैं, तो उस पर भी ध्यान गया। तो एक इंसिडेंस जब मैं इसको प्रयासरत रहा देखने के लिए, तो मेरे विचार में आया कि शरीर जड़ है, जैसे पहले सुना था उस वो विचार में आया। तो शरीर जड़ है, ऐसे ही जो मटेरियल्स हैं वो दूसरे मटेरियल वो भी जड़ ही हैं। तो मैंने एक फटीग फेल्योर पढ़ा था, तो वहाँ मेरा ध्यान गया कि जब फटीग फेल्योर होता है तो मटेरियल में बहुत सारा चेंजेस हो रहा होता है, बहुत लंबे समय तक होता रहता है, लेकिन उसको देखने वाला कोई नहीं है। तो फाइनली जो व्यक्ति है उसको देख रहा है बाहर से, वो अनुमान लगाता है जब वो फेल्योर हो जाता है। और मैं अगर अपने आप को देखूँ तो मेरे शरीर में कोई भी चेंजेस होते हैं तो वो एक संवेदना के रूप में मुझे महसूस तो होते हैं, और अगर ये संवेदना मेरे को महसूस ना हो तो उसके लिए जो भी मैं निर्णय लेता हूँ वो निर्णय मैं नहीं ले पाऊँगा, और वहाँ भी वो फटीग फेल्योर वैसे ही होगा जैसे बाकी मटेरियल्स में होता है।
तो शरीर में जैसे ही बैठते हैं तो एक पोजीशन में बैठे रहे हैं तो वहां पे कुछ खिंचाव होते हैं। वो खिंचाव चूंकि चेंजेज हैं और धीरे धीरे हो रहे हैं, उसकी वजह से हमें कुछ संवेदना का आभास होता है। तो मैं उसको पढ़ता हूँ और उस संवेदना की इम्पोर्टेंस के आधार पे मैं निर्णय ले पाता हूँ कि हाँ मुझे आगे क्या करना है। तो निर्णय लेने की बात यहाँ पे मैं ले रहा हूँ, यहाँ पे मुझे दिखी कि निर्णय लेने वाला भी मैं हूँ और क्या करना है क्या नहीं करना है, यानी स्टेप थ्री ये भी मैं देख पाया। स्टेप टू मैं सूचना, शरीर के साथ सिर्फ सूचनाओं का आदान प्रदान करता हूँ, इतना भी एक क्लैरिटी बन रही है। बाहर से जैसे जो भी मौसम है तो उसके आधार पे या फिर कुछ कहीं से टच हो गया शरीर में तो उससे जो हमारा एक संवेदना बनी उसको भी मैं पढ़ता हूँ ये। लेकिन इस संवेदना को पढ़ने के आधार पे मैं जो निर्णय लेता हूँ वो उसके आधार में भी कई चीज दिखती हैं। तो उसके आधार को अगर देखता हूँ तो ऐसा दिखता है कि मैंने पहले से बहुत सारा कुछ अपने में अकुमुलेट कर रखा है और कुछ मान रखा है हर एक संवेदना के बारे में, और उसके इफेक्ट्स को भी हमने देख रखा है। तो उन इफेक्ट्स के आधार को उसको आधार बनाते हुए मैं निर्णय ले पाता हूँ। तो ये मेरे जो संस्कार, बेसिकली इसको हम संस्कार के नाम से देखते हैं, जो मैंने पहले से अपने में मान रखा है। तो तो ये मुझे दिखता है स्टेप फाइव यहाँ पे। और उसमें सिक्स ए को देखें तो यहाँ पे एक स्पष्टता ये बनी कि कई बार तो ऐसा होता है कि बाहर से कोई संवेदना आई और मेरी अवेयरनेस अगर वहाँ नहीं है तो फिर मैंने जो मेरे अंदर है अपने आप को जैसा इवेलुएट कर रखा है उसके आधार पे ही मैं निर्णय लेता हूँ। जैसे अभी मैं एक इंसिडेंस को शेयर करूँ, हमारे यहाँ एक जो रजिस्ट्रार सर हैं तो, तो उनसे बात हो रही थी, तो कई इंसिडेंट्स ऐसे हुए कि उन्होंने मुझे कुछ एलिगेशन मेरे ऊपर लगाए कि आप जो मेस कॉन्ट्रैक्टर से मिले हुए हैं आप उसका बेनिफिट कराते हैं, इससे आपका भी कुछ होगा उनका। तो उन्होंने इतना जैसा मैं बोल रहा हूँ वैसा सीधे सीधे शब्दों में तो नहीं कहा, ये बेसिकली मेरा ही इंटरप्रिटेशन था।
तो उससे एक इंटरनल रिएक्शन बना और मैं उसको कई बार जब उन्होंने बोला तो मेरे को कोई रिएक्शन मैंने नहीं दिया आउटसाइड, बट इंटरनल था। अभी एक दिन फिर दो तीन बार ये इंसिडेंस हो गया, तो एक बार फिर उनसे बात हुई तो वो उन्होंने फिर से वो उसी तरह से बात शुरू की। तो मेरे में इंटरनल रिएक्शन बना और वहाँ पे निर्णय इस तरह से हुआ कि इस तरह अगर हम सुनते रहेंगे तो ये मुझे हमेशा सुनाते ही रहेंगे, यानी कि मान्यता के आधार पे और दूसरे को दबाव प्रभाव के आधार पे आ, मनाने का या बात उसको रोकने का एक जो संस्कार बना हुआ है उस आधार पे अंदर निर्णय हुआ और मैं फिर वो मैंने रिएक्शन आउटसाइड दिया वहाँ पे और मैंने उनको बहुत सारा बोला कि मैं आप जो है ना मैं डायरेक्टली आपको तो नहीं रिपोर्ट कर सकता, मैं डायरेक्टर हैं वो मुझे कहेंगे तो मैं उनको रिपोर्ट करूँगा। तो वहाँ पे मुझे दिखा कि ये डिसीजन तो मैं ही ले रहा हूँ, लेकिन डिसीजन चूंकि वो समझ वहाँ पे पूरी नहीं पड़ रही है कि मुझे किस तरह से और ठीक से उसको कहा जा सकता था, तो मैंने वहाँ पे उस तरह से उनको एक रिएक्शन मोड में आउटसाइड रिएक्शन किया। लेकिन इतना मैं देख पा रहा था कि ये मैं निर्णय पूर्वक कर रहा हूँ, तो तो निर्णय मेरा है ये मैं देख पाता हूँ। और शरीर से मेरी जो संवेदना है तो संवेदना और मैं अलग अलग हूँ, लेकिन इनके बीच में दूरी को है इस बात का अभी बहुत आभास नहीं हो पाता, ना ही मैं उसको कम करता हूँ। बस इतना इतना दिखता है कि मैं कहीं सिर के आसपास हूँ और संवेदना पूरे शरीर में है, तो उस तरह से तो दूरी दिखती है। और इस दूरी को अगर मैं देखूं तो कुछ ऐसा मुझे लगता है कि मैं आंखों से जो दूरी देखने का प्रयास कर रहा हूँ उसकी वजह से ये ऐसा हो रहा है कि मैंने अपने आप को कहीं एक जगह पे मान रखा है, ये भी मेरी एक मान्यता अभी मुझे दिखती है और वहां से ही बैठ के मैं सब कुछ देखने का प्रयास कर रहा हूँ। तो ये मान्यताएं जो मुझे कुछ दिखी हैं, और इसमें मैं देखूं तो जितना मैंने ये अभ्यास एक और अभ्यास दो उससे जो उपकार हुए हैं मेरे को उनके स्टेप्स देखने पे उनको मैं थोड़ा रख देता हूँ। तो ये अभी जो रिएक्शन आउटसाइड पहले हो जाता था, एकदम से बस्ट आउट होना और अपने आप में परेशान होना और लंबे समय तक बने रहना, ये पहले था, लेकिन अब इन एक्सरसाइज पे क्लियरिटी होने के बाद ये कम हुआ है और काफ़ी कम हुआ। रिएक्शन आउटसाइड तो काफ़ी ही रुका है तो अब अगर मैं कहूँ तो इतना तक देख पाया हूँ कि रिएक्शन आउटसाइड भी मैं अगर दे रहा हूँ तो मैं देख पा रहा हूँ कि मैं कर रहा हूँ ऐसा, तो वो मेरे जानकारी में ही हो रहा है। तो मैं बस्ट आउट नहीं होता हूँ कि मैंने कर दिया बाद में मुझे पछताना पड़े, इस टाइप से नहीं लगता। तो मैं रिएक्शन भी कर रहा हूँ अगर आउटसाइड तो मैं उसको देख पाता हूँ और मेरे अकॉर्डिंग ही हो रहे। रिएक्शन इनसाइड जो मेरे में चलता है उसका एक मैं अपने में बहुत एक नेगेटिव पॉइंट देख पाता हूँ कि ये रिएक्शन इनसाइड की वजह से मेरी लिसनिंग बहुत प्रभावित होती है और रिएक्शन इनसाइड की वजह से मेरी जो ओवर थिंकिंग है वो हो जाती है, वो बढ़ जाती है। तो ये जैसे ही अवेयरनेस मेरी कम होती है या फिर मैं मान्यता के प्रभाव में आ जाता हूँ तो उस समय ये दोनों काम होते हैं। इस पे मुझे अगले अभी काम करना बाकी है, उसको मैं काम कर रहा हूँ। और जब भी मैं देखता हूँ कि रिएक्शन दे रहे होते हैं तो उसमें एक चीज तो स्पष्ट होती है कि मैं दूसरे के इंटेंशन पे डाउट कर रहा हूँ। तो ये इंटेंशन पे अभी जो डाउट बन जाता है या बना हुआ है उस पे भी मुझे काम करना है। तो अब ये डाउट जो है वो इतना है कि अब सब पे नहीं बनता जो पहले बहुत ज्यादा लोगों पे था, लेकिन अब ये है कि अ, कुछ मान्यता है, जैसे एक मान्यता है कि शरीर के बड़े होने से वो समझदार भी हो जाए व्यक्ति। तो इस आधार पे चूंकि ये मान्यता मुझे दिखती है, इस पे काम कर रहा हूँ, बट पूरी तरीके से काम भी नहीं हो पाया है। तो अ, अभी ऐसा ही लगता है कि जो बड़ा व्यक्ति है, जिसका शरीर बड़ा है, आयु में बड़ा है, तो वो व्यक्ति समझदार होगा। तो वहां पे उसके इंटेंशन पे डाउट जल्दी होता है, और जो बच्चे हैं उनके इंटेंशन पे डाउट तो नहीं होता। तो इतना अ, अगर देखूं तो इसका उपकार है। दूसरा, अपने शरीर के प्रति अगर मैं देखूं तो संयम का भाव जो अ, है उसमें थोड़ी बढ़ोतरी हुई। अब अपने खाने पहनने का निर्णय जो मैं लेता हूँ वो शरीर के स्वास्थ्य और उसकी सुरक्षा के आधार पर ले पाता हूँ। बाहर के प्रभाव इस पे बहुत कम आते हैं, तो ये थोड़ा सा ये संयम के भाव में भी बढ़ोतरी हुई। प्रकृति के साथ अगर मैं अ, संबंध को देखूं तो बहुत सारी चीजें क्लियर हुई कि प्रकृति में जो इकाइयां हैं उनका क्या रोल है इस पूरी प्रकृति में, क्यों है। तो जैसे जैसे वो रोल मैं देख पाता हूँ उनके साथ मैं अपने संबंध को देख पाता हूँ और उनके साथ मैं संबंध पूर्वक जीने का जो प्रयास है जो भी मैं कर पाता हूँ, जो मेरे पास यहाँ ऑप्शंस बनते हैं उतना मैं कर पाता हूँ अभी।
एक को देखें कि जो लोगों की मेरे प्रति आश्वस्ति है उसको भी मैं बढ़ता हुआ देखता हूँ, तो मुझे लगता है कि कंटेंट में जो क्लैरिटी हुई वो उसी के कारण ऐसा है। तो मेरे सहयोगियों में काफी लोग, लोगों की मेरे प्रति एक आश्वस्ति बनी है कि मैं जो करूँगा वो ठीक ही करूँगा, वो गलत नहीं होगा। तो इस तरह से ये मुझे इन दोनों अभ्यास से जो स्पष्टता हुई है उससे जो हमारे लिए उपकार हुआ वो इस तरह से मैं देख पाता हूँ। अभी जहाँ मैं अटका हूँ, जहाँ पे जो मुझे अपने में समस्याएँ दिखती हैं उनको भी मैं अगर थोड़ा सा देखूँ तो एक मेरी हैबिट है जो मैं बहुत पुरानी है, उस पर काम कर रहा हूँ, अभी गई नहीं है, उस पर और काम करना है। तो वो हैबिट ऑफ प्रोक्रेस्टिनेशन है कि काम को कल पर टाल देने की आदत। तो इसके पीछे मैं जो देखता हूँ अपने संस्कार को तो वो दिखता है कि जिम्मेदारी से बचने का एक भाव बना रहता है, तो जिम्मेदारी से बचना, तो इसको और ठीक से देख के इस पे काम करना है मुझे। कई बार इसमें देखता हूँ कि मैं महत्वपूर्ण नहीं मानता हूँ चीज़ों को, तो उसको भी मैं आगे को लिए छोड़ देता हूँ कि आगे इसको कर देंगे, करेंगे। लेकिन अभी बहुत स्पष्ट नहीं है कि किन किन कारणों से ये, तो इनके कारणों पे जाके इस आदत से छुटकारा पाने के लिए मैं प्रयास करूँगा। दूसरा मुझे जो करना है वो, हाँ, जहाँ पे मैं लैग कर रहा हूँ, जिसकी वजह से मेरा जो एक्सप्लोरेशन है वो फास्ट नहीं है और जितना मैं चाहता हूँ उतना नहीं हो पा रहा हूँ, तो उसका एक तो यह है कि लिसनिंग इम्प्रूव करना है मुझे, दृष्टा भाव में बने रह के देखने का जो भाव है वो बन पाए, ये मैं प्रयास कर रहा हूँ। दिस एक और जो देखा है जहाँ पे मैं रुकता हूँ, मेरा एक्सप्लोरेशन रुकता है, उसका कारण ये मैं जो देखता हूँ वो अपने आप को जस्टिफाई करने का। तो मेरे जो संस्कार हैं मैं उनको जस्टिफाई करने का कई बार प्रयास करता हूँ, तो वो भी मैं अपने में एक अवगुणों के रूप में देखता हूँ, उसको भी मुझे अपने में इम्प्रूव करने की आवश्यकता है, उस पर अभी काम कर रहा हूँ और आगे करना है। तो ये मुझे अपने में कुछ चीज़ें जो दिखी हैं इन पे अभी काम करना है। बाकी मैं अगर आ, सुख के बारे में बात करूँ तो सुख स्वभाव है ये बहुत स्पष्ट नहीं है, लेकिन आ, प्रभाव में जीना कम हुआ। तो अगर लॉजिकली देखें तो ये प्रभाव में जीते हुए मैं निरंतर सुखी तो नहीं हो पाता, तो ये मेरा स्वभाव नहीं होगा, ऐसे तो मैं देख पाता हूँ। लेकिन अभी इस स्वभाव की स्पष्टता नहीं हो पा रही। तो इस पे अभी एक काम करना है। और जितना जितना मैं देख पाया हूँ उस हिसाब से अगर मैं देखता हूँ तो अभी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट तो है। ये अनुकूल जो प्रभाव है उससे सुखी होने का जो प्रयास है वो फिफ्टी परसेंट है और अपने में हारमोनी बना के जो सुख की बात है उस पर भी इतना ध्यान गया है। तो शरीर के हाथ अर्थ में अभी बहुत सारा प्रयास तो रहता ही है, लेकिन अभी चैतन्य के लिए भी प्रयास शुरू हुआ है और काफी हद तक बढ़ा है। तो इसको देखें तो ये जो शरीर के लिए काम हो रहा है वो है तो मान्यता के आधार पे ही। कुछ संवेदना को अगर देखें तो हमने कुछ ज्यादा मान रखा है, उसको ज्यादा वैल्यू दे रखी है कि उससे मैं सुखी हो जाऊंगा, तो उसके लिए भी काम हो जाता है। तो लेकिन अब बहुत ज्यादा ऐसा नहीं है कि मैं उस पर उलझ पाता हूँ, ठीक है, वो देख पाता हूँ कि नहीं ये इससे अगर हम सुखी होने का प्रयास करेंगे तो लंबे समय तक तो नहीं रहेगा। तो, तो सहज स्वीकार्यता की तरफ हम थोड़ा सा बढ़ पाते हैं। और मैं अपने कमिटमेंट को अगर देखूं तो कमिटमेंट में मैं स्वयं के लिए जो विकास के लिए लगभग दो घंटे रोज निकाल ही पाता हूँ। और जो हमारे अभी मैंने बाकी जिम्मेदारियां ली हैं उसके लिए डेली को अगर देखूं तो डेली तो नहीं कह पाऊंगा कि मैं कभी रेगुलरली दो घंटे निकाल पाऊं, लेकिन कभी ऐसा होता है कि कॉलेज का लोड कम है या फिर आ, और काम नहीं मिले तो कभी ज़्यादा भी समय दे पाता हूँ और इतना मतलब दे सकता हूँ। तो अगर ऑन एन एवरेज देखें तो दो घंटे का तो मैं बाहर भी इसका अपनी जिम्मेदारियों के लिए ले सकता हूँ, तो मैं कमिटमेंट करता हूँ इसमें। और इस बार चूंकि हमारे एक सहयोगी हैं, उन उनको कुछ मेडिकल इश्यूज हैं तो वो छुट्टी पे हैं और लंबी छुट्टी पे हैं, तो उनका सब्जेक्ट भी मुझे मिला हुआ है। तो वर्कलोड नाइन टू फाइव तो बढ़ गया है, लेकिन अपना जो पाँच बजे के बाद का है उसमें कुछ समय तो मेरे पास है जिसको मैं अपने जो सामाजिक भागीदारी है उसमें लगा सकता हूँ। तो इतना मुझे आज शेयर करना था भैया, मेरी बात पहुंची। धन्यवाद सभी को।
जी, पुनः सभी को नमस्ते। मेरी आवाज स्पष्ट आ रही है भैया?
हाँ जी भैया, हाँ।
दोनों ही शेयरिंग अच्छी रही और दोनों शेयरिंग में एक कॉमन सी बात अगर आप देखें तो यह है कि दोनों साथी जो हैं वो मौन रहकर अपने ऊपर काम करते रहते हैं, तो काफ़ी मन लगाकर अपने ऊपर काम कर रहे हैं। पवनेंद्र भैया के बारे में हम लोग शेयरिंग लगातार सुनते रहे हैं। वो बहुत ही नियमित रूप से सुबह का सत्र भी अटेंड करते हैं, भागीदारी भी करते हैं और बहुत महीनता और बारीकी से अपने को ऑब्जर्व करते रहते हैं। जैसा उन्होंने कहा कि लोगों को लगता है कि रिएक्शन नहीं है, बट इनर रिएक्शन का है और वो देख पाते हैं उस चीज़ को और उसको रख भी पाते हैं सामने, तो ईमानदारी से उसको रख भी पाते हैं, स्वीकार भी पाते हैं और अपने ऊपर काम भी करते हैं। अ, मुझे लगता है कि थोड़ा सा जो विचारों का अभ्यास है वो अभी ज़्यादा है, भाव को और सजगता से देखने की जरूरत है, तो उससे स्फूर्ति थोड़ी और बढ़ेगी, गति और बढ़ेगी, भागीदारी और बढ़ेगी। अभी कॉलेज में पहले जिस तरह की अनुकूलता थी, अभी थोड़ी सी कम अनुकूलता हो गई है, तो कॉलेज को एक नोडल सेंटर के रूप में बनाने का पहले काम चल रहा था, अ, लगातार वर्कशॉप भी प्लान हो रहे थे, बट अभी थोड़ा सा मुझे लगता है पिछले दो सालों से वैसी गति कॉलेज में नहीं बन पा रही है और दिन भर का समय कॉलेज में चला जाता है, तो भागीदारी थोड़ी सी कम हो गई है। परंतु जो एमपी के लिए, स्कूल एजुकेशन के लिए जो बुक्स लिखने का काम था, उसमें आपकी अच्छी भागीदारी रही। अभी भी डॉक्यूमेंटेशन और इस तरह काम भैया करते हैं, तो एक तरह से निष्ठा तो पूरी बनी हुई है। थोड़ा कॉलेज में अनुकूलता न होने के कारण भागीदारी का अवसर बन कम हो गया है और बाहर भागीदारी मुझे लगता है कि और भैया कैसे बढ़ा सकते हैं उसको थोड़ा देखें, है ना, तो और अच्छी गति बनेगी। और भाव को सजगता से देखने का अभ्यास और अगर बढ़ा दें तो ये विचारों का जो प्रभाव रहता है उससे थोड़ा और अधिक निकल पाएंगे। तो बहुत ही बढ़िया भैया, शुभकामना आपको।
धन्यवाद भैया।